AZAD BOL INDIA आप देख रहे हैं। atlee और विक्रम राठौड़ यानी कि srk फिर से एक साथ आने जा रहे हैं। दोनों एक नई सुपर एक्शन फिल्म को लेकर डिटेल डिस्कशन प्रोसेस से गुजर रहे हैं। jawan की ब्लॉकबस्टर सक्सेस हुई, आप सबको पता है, इतनी जबरदस्त 1100 करोड़ से ज्यादा की कमाई की। अब एक धमाकेदार फिल्म के बाद atlee दूसरी फिल्म पर काम शुरू कर चुके हैं, प्लान कर रहे हैं पूरी तरीके से। और सबसे बड़ी बात आपके लिए यह है कि उसमें भी shahrukh khan नजर आएंगे। srk फैंस के लिए यह खबर दिवाली के त्योहार के बाद किसी और बड़े त्योहार से बड़े धमाके से तो कम नहीं है। इतना बड़ा पटाखा तो दिवाली में किसी ने नहीं चलाया होगा जो atlee ने चलाया। फिल्म में डबल धमाल होगा क्योंकि shahrukh khan के साथ साथ इस फिल्म में नजर आएगा साउथ का वो सितारा जिसने atlee के साथ सबसे ज्यादा फिल्में बनाई है, यानी कि thalapathy vijay। खुद एक इंटरव्यू में atlee ने इस बात का खुलासा किया। सोचिए, जब तमिल और हिंदी दोनों सिनेमा के दो सबसे बड़े नाम एक ही फिल्म में एक साथ नजर आएंगे तो फिर बॉक्स ऑफिस से लेकर सिनेमा के पर्दे तक का हाल क्या होगा। यूट्यूब पर दरअसल atlee ने एक इंटरव्यू दिया और इस इंटरव्यू में कई सवालात उनसे किए गए। एक सवालात के जवाब में उन्होंने जवाब दिया कि shahrukh khan और thalapathy vijay को लेकर वो एक स्क्रिप्ट पर काम शुरू कर चुके हैं। हाल ही में चेन्नई में फिल्म के गाने की शूटिंग के दौरान atlee, shahrukh और vijay तीनों एक साथ दिखे थे, यानी इस फिल्म का गाना शूट हो रहा है। atlee ने कहा कि उस वक्त उन्होंने vijay को पार्टी के लिए बुलाया और vijay उनके बुलाने पर फौरन आ भी गए। वहां shahrukh भी थे। shahrukh, vijay, इन सब ने आपस में बात की और फिर मुझे बुलाया। तब shahrukh, असल में किसी और फिल्म के गाने की शूटिंग थी। तब shahrukh khan ने atlee बताते हैं कि यार मुझसे कहा कि अगर मैं दो हीरोज को लेकर, यानी दो अभिनेताओं को लेकर कोई फिल्म बना रहा हूं तो ये दोनों स्टार उसमें काम करने के लिए राजी हैं, यानी thalapathy vijay और shahrukh khan। atlee ने कहा कि दोनों के राजी होने के बाद मैं इस पर काम करने के लिए बिल्कुल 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 रेडी हो गया। ये मेरी अगली स्क्रिप्ट और अगली फिल्म होगी। अब आप सोचिए, जब shahrukh khan jawan की कामयाबी के बाद फिर से atlee के साथ आएंगे तो लोगों को कुछ एक्स्ट्रा देखने का, देखने का मतलब पूरी पूरी उम्मीद होगी उन्हें। और उस तरफ कौन है? thalapathy vijay। thalapathy vijay ने atlee के साथ कितनी मूवीज दी हैं, आप अगर गूगल करेंगे तो आपको पता चलेगा। जबरदस्त एक्शन मूवीज, मासी मूवीज जो हैं वो atlee ने अभी तक thalapathy vijay के साथ बनाई थी। और thalapathy vijay को atlee मानते भी बहुत हैं कि इस बंदे ने मुझ पर सबसे ज्यादा भरोसा किया और वहीं से atlee ऊपर चढ़े और thalapathy के साथ जो फिल्में थी उन्हीं को देखकर shahrukh ने atlee के साथ jawan करने का मन बनाया। तो jawan जिस तरीके से atlee ने पेश की, अब उसके बाद ये लग रहा है कि नेक्स्ट लेवल की फिल्म shahrukh और thalapathy vijay जब उसमें एक साथ एक्शन करेंगे तो आप सोच लीजिए गदर होगा, धमाका होगा। shahrukh khan हमेशा से ग्लोबल स्टार रहे, लेकिन ये उस स्टार के उरूज का वक्त है। सबसे ऊपर आसमान पर इस वक्त shahrukh khan है और वो आसमान कामयाबियों का है, बुलंदियों का है, शोहरत का है और फैंस की फॉलोइंग का है। सबसे ज्यादा shahrukh khan को चाहने वाले, प्यार करने वाले इस पूरी दुनिया में इस वक्त मौजूद हैं और ये दौर शाहरुख के दौर के नाम से जाना जाएगा फिल्म इंडस्ट्री में।